नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है किशोर और जैसा कि आप सब जानते ही होंगे कि 70% पृत्वी पानी से भरी हुई है और उसकी सतर पर सागरों और महासागरों के रूप में पानी मौजूद है पर क्या आपको पता है पृत्वी के अंदर जमीन की कितनी गहराई में कितनी मात्र दोस्तों पृत्वी की सतर पर जो पानी अविलेबल है सागरों और महासागरों के रूप में इसके अलावा भी चट्टाने इलाकों की गहराईों में भी भारी मात्रा में पानी है जिसे हम सब ग्राउंड वाटर कहते हैं और ग्राउंड वाटर पृत्वी में हर जगह पर क कहीं पर जादा तो कहीं पर कम मात्रा में पाए जाता है और आप किसी मैप को भी उठा कर देखोगे तो इसमें आपको देखने को मिल जाएगा और फूर एक्जामपल आप इंडिया के मैप में भी देख सकते हो पर इसके अलावा भी पृत्वी की गहराई में बड़ी बड़ और खाली 6 किलोमेटर ही नहीं इससे भी गहराई एक बोरहल खोदा गया था जिसके गहराई 12 किलोमेटर के लगबग थी और उस बोरहल का नाम रखा गया था कोला सूपर डीप बोरहल पर इतनी गहराई तक के खड़े खोदने के बावजूद भी हमें कोई भी नदिया या पर सागर नहीं दिखाई दिये और अगर कंपेर करें तो प्रिट्वी की जो उपरी लेयर है जिसे हम क्रश्ट कहते हैं और यह क्रश्ट अकेला ही 50 किलोमेटर गहरा है तो अगर देखा जाए तो यह कोला सूपर डीप बूरहल जिसके गहराई 12.3 किलोमेटर है तो यह इस क इसाब से एक नए अनुमन लगाये गया जो सबको चोका देने वाला था और इस नई रिपोर्ट ने बताया कि प्रत्वी की गहराई में भी उतना ही पानी हो सकता है जितना की प्रत्वी की सतव पर सागरों और महा सागरों के रूप में मौजूद है और यह वैग्यानिकों के एक चोका देने वाली रिपोर्ट थी फिर क्या इस चीज को वेरिफाई करने के लिए और नए रिसर्चर्चर्च शुरू कर दिये गए फिर कुछी सालों बाद इनुवर्शीटी ऑप एडिनब्रा और फ्लोरीडा इस्टेट इनुवर्शीटी की कुछ खास रिसर्चर्च का बना एक mineral compound था लेकिन इंटरेसिंग बाद तो ये थी कि ये प्रित्वी के 400 से 600 km की गहराई में पाया गया था जो कि कभी किसी ने सोचा भी नहीं था वैसे प्रित्वी की इतनी गहराई में प्रेशर और तापमान की वज़े से कोई भी ब्रुसाइट डिस्टर हो जाता ह पानी के compound को release कर देता है और बाद में वो भाब बनकर प्रित्वी की उपरी सद्वर आ जाते लेकिन ये वाले ब्रुसाइट थोड़े से special थे और इतना तापमान और इतना प्रिशर होने के बावजुद भी stable रहे इसलिए इनका नाम रिंग वोड़ाई रख दिया गया ले 800 किलोमिटर का जो प्रित्वी की घहराई का जो center point है जैसे हम mental कहते हैं तो इस अठाइसो किलोमिटर गहरे mental का ये इस सीर्क 20% भागी है लेकिन ये भी प्रित्वी की घहराईयों में मौदूद पानी की परम सीमा नहीं है एवरिश्टों इलिनॉइ की university के एक खास researcher ने अप कुछ मिनरल्स जिनकी माइक्रोस्कोप दारा जांच करने पर पता चला कि उसमें भी हाइड्रोक्साइल ग्रूप के पदार थे जो नॉर्मली पाने साही आते हैं इस चीज पर और रिसर्च करने पर पता चला कि ये प्रत्वी की एक हजार किलोमेटर की गहराई से ज्वाला मुखी के मलबे के साथ प्रत्वी की उपरी सत्था पर आये था एक हजार किलोमेटर गहराई बुले तो यार प्रित्वी के कूर की एक तियाई गहराई ओ एम जी और इसने तो मेग्यानिको की हालत खराब करके रख दी ती क्योंकि अब उनके सामने दो थियोरी निकल कर आ गई पहला कि जमिन के अंदर जो वाटर साइकल है वो इतनी गहराई तक फैला हुआ है कि कभी किसीने कल्पना भी निकी होगी दूसरा ये कि अभी तक हम सोचते थे कि प्रित्वी पर पानी अंतरिक से कॉमेट लाए थे लेकिन अब ये यकीन के साथ नहीं कहा जा सकता और ऐसा भी मना जा रहा है कि प्रित्वी के साग्रों और माह साग्रों का पानी प्रित्वी के गहराई के भागों से ही बहार आया है पर ऐसा भी हो सकता है कि अंतरिक से लाया गया कॉमेट द्वारा पानी और पत्वी के गहराई का पानी इन दोनों के सहयोग द्वाराई ये पॉसिबल हो पाया है जो हमारे इस ग्रह और हम इंसानों को खुस नसीब बना देता है लेकिन दोस्तों में पानी की बचत भी करनी चाहिए हर तरीके से अगर आप एक बाल्टी या फिट बाल्टी में ना सकती हो तो आपको तीन से च्यार बाल्टी वेस्ट करने की कोई जरूत नहीं है ताकि यह में फ्यूचर में पानी की कमी न हो और इसी तरीके से आप हर चीज में पानी बचाने की ट्राइक कर सकते हो खेर मुझे तो पानी से जुड़े इस बड़े रहस्य को जानकर बहुत ही अमेजिंग लगा और आई होप कि यह आपको भी लगा होगा दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले अब मैं मिलता आपसे अगली वीडियो में एक इंटरस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक के लिए कीप बाचिंग, कीप सपोर्टिंग, धन्यवाद